Hi beautiful angels, welcome to Divine Family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई रीडिंग। रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं अनाउंस करना चाहती हूँ कि 23 मार्च को मेरी अपकमिंग वर्कशॉप के बारे में, जिसका नाम है आर्कएंजल माइकल अट्यूनमेंट वर्कशॉप, जो 1 वीक की वर्कशॉप है और बहुत ही पावरफुल वर्कशॉप है, जिसमें आपको लाइव सेशन से मैं अट्यून करती हूँ आपको आर्कएंजल माइकल की एनर्जी के साथ। इसमें सिंबल सिखाती हूँ, उस सिंबल को कैसे यूज़ कर सकते हो अपनी प्रोटेक्शन के लिए, अपने घर की, अपने घर वालों की, अपने वर्क की, कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हो आप, कोड कटिंग रिचुअल और बहुत कुछ, <laughs> बहुत सारी एक्टिविटीज़ एंड प्रेयर्स। ठीक है, तो अगर आप इनरोल करना चाहते हैं इस वर्कशॉप में तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं और पर्सनल Sand Reading के लिए भी मेरी टीम को कांटेक्ट कीजिए और अपॉइंटमेंट बुक करवाइए। आपको मेरी टीम के नंबर जो हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। आज की रीडिंग होने वाली है कि 5 डेज, नेक्स्ट 5 डेज़ की। नेक्स्ट 5 डेज़ में कौन सी एनर्जीज़ आप लोगों की तरफ आ रही है। सबसे पहले हम लोग क्या गुड न्यूज़, कौन सी मेन एनर्जीज़ आपकी रहने वाली है नेक्स्ट 5 डेज़ के लिए, हम लोग इस डेक से निकालेंगे और उसके बाद Sand Reading से कुछ मैसेजेस को रिसीव करेंगे। तो देख लेते हैं 5 क्या गुड न्यूज़ है नेक्स्ट 5 डेज़ के लिए। इसमें काफ़ी सारे कार्ड्स आ गए हैं। वाह, <laughs> टावर के कार्ड है यहाँ। तो हम लोग क्लैरिफाई भी करेंगे कुछ कार्ड्स को यहाँ पर। तो यहाँ पर है 9 of Wands, the Tower and 2 of Wands। तो ये मुझे गाइड किया जा रहा है कि ये मैं इकट्ठे रखूँ। तो यहाँ पर है 7 ऑफ स्वोर्ड्स और नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। ठीक है, तो ये रख लेते हैं हम लोग इकट्ठे और फिर एक और कार्ड निकाल लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि मैंने 5 कार्ड मुझे बताए गए हैं और फिर हम लोग क्लैरिफाई करने वाले हैं। ओप्स, वाओ, <laughs> देखा आपने कैसे निकला है वो कार्ड। तो सन का कार्ड है यहाँ पर, ब्यूटीफुल।
तो यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड को देख लेते हैं। नाइन ऑफ वॉन्ड यहाँ पर क्यों है? वाह, टेन ऑफ वॉन्ड्स, मुझे और क्लैरिफाई करना पड़ेगा। बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ले रहे हो इस समय में। यहाँ पर निकला है seven of wand, seven of pentacles. Tower card क्यों है यहाँ पर? काफ़ी स्कैटर्ड एनर्जी लग रही है मुझे यहाँ पर, क्योंकि कार्ड्स जो है ना, वाह, टावर है यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड के साथ। ब्यूटीफुल। तो देख लेते हैं पहले इन कार्ड्स की एनर्जी को रीड कर लेते हैं। देख लेते हैं आप इन कार्ड्स की एनर्जीज को। तो इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूँ ना, मुझे याद आया क्योंकि जैसे मुझे गाइड किया गया था तो मैं रीडिंग के स्टार्ट करने के वक्त भूल गई कि अगले 5 दिनों में क्या काया पलट होने वाली है। इसकी यहाँ पर कुछ बिग ट्रांसफॉर्मेशन है यहाँ पर आ रही है जो आपकी तरफ। अगेन जनरल कलेक्टिव रीडिंग है ये, और जिस तरह से ये टावर कार्ड निकला है तो डेफिनेटली, और उसके साथ सिक्स ऑफ वांड्स है, सॉरी, तो डेफिनेटली कुछ ऐसा है जो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा। ठीक है, बिग चेंज यहाँ पर नेक्स्ट 5 डेज़ में किसी को देखने को मिल सकती है। यहाँ पर है द सन, बहुत ब्यूटीफुल हैप्पी एनर्जी है यहाँ पर। काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं जो डार्कनेस में थी, वो जो धुंधली थी, अच्छे से दिखाई नहीं पड़ रही थी, समझ में नहीं आ रही थी, तो यहाँ पर वो चीज़ें बहुत सारी क्लियर हो सकती हैं, आपको क्लैरिटी मिल सकती है। ठीक है, और काफ़ी आपके मूड में भी काफ़ी चेंज आ सकता है। अगर आप कुछ दिनों से कुछ स्ट्रेसफुल हैं और किसी के साथ आप हंस खेल भी रहे हैं, इस तरह की मुझे लग रही है, डिस्कशन चल रहा है या बातें कर रहे हैं, फैमिली टाइम है यहाँ पर, बच्चों के साथ टाइम है, तो वो मुझे यहाँ पर लग रहा है जो बहुत बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है यहाँ पर। आप सन में भी जाकर इंजॉय कर रहे हो, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जो आप गार्डन में जा रहे हो, नेचर में जा रहे हो और लिटरली धूप में बैठे हो आप <laughs> तो इस तरह की भी एनर्जी है। मौसम जैसे निखर रहा है, निखार आ रहा है आपके, चाहे वो मूड में हो आपके निखार आ रहा है, चाहे आपकी जो प्रोग्रेस हो रही है सक्सेस में निखार आ रहा है। आप थोड़ा सा, मुझे ये भी लग रहा है कि किस तरह की स्टक एनर्जी में फील कर रहे थे तो वहाँ से भी आप निकलते हुए नज़र आ रहे हो, तो आपको लगेगा कि कुछ लिफ्ट हो गया, कुछ रिलीज़ हो गया यहाँ पर, कुछ ऐसा भी आप फील कर पाओगे।
कुछ दिनों से आप कुछ पास्ट की बातों को लेकर स्ट्रेस आउट हो रहे थे और अपने काम पे ध्यान नहीं दे पा रहे थे, अपनी हेल्थ पे, अपने काम पे, अपनी जो डेली की एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है ना, या कुछ ऐसे लोगों की वजह से हो सकता है ये ऐसी एनर्जी थी जिस वजह से आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे, क्योंकि लोगों ने इस तरह की एनर्जी को क्रिएट कर रहे थे आपके अराउंड, बट आप उससे निकल रहे हो, आप अपने काम पे ध्यान दे पाओगे, आप आगे बढ़ रहे हो, यानी कि कुछ ना कुछ नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना, धीरे धीरे से ही आपने मूव ऑन शुरू कर दिया है और साथ में आपका फोकस चेंज कर लिया है आपने यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर खुद भी फोकस हो रहे थे, आप मतलब स्कैटर्ड थी आपकी एनर्जी जो मैंने आपको शुरू में बताया है, तो यहाँ पर आप फोकस कर पा रहे हो अपने काम के ऊपर, अपने प्रोग्रेस, अपने जो भी काम कर रहे हो, जो भी हाथों में आपके काम होगा वहाँ पे आप ध्यान दे पाओगे, फोकस कर पाओगे, ठीक है। धीरे से ही सही, लेकिन आप वापस से उस एनर्जी में आ रहे हो जहाँ पे आप कहीं ना कहीं कमिटेड फील करोगे अपनी जिम्मेदारियों के लिए, अपने कामों के लिए। बेसिकली यहाँ पे करियर और हेल्थ का मुझे ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो खुशखबरी, सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी से आप खुद बाहर आ रहे हो, डिस्ट्रैक्शन से, negative energies, negative thinking, past की एनर्जी, स्ट्रेसफुल एनर्जी, लोगों की डिस्ट्रैक्शन, तो उससे आप बाहर निकल पा रहे हो। मुझे ऐसा कोई काम भी लग रहा है कि कोई काम था ऐसा जो आप कर नहीं पाए, ठीक है, हो नहीं पाया पॉसिबल, उसका कोई ऐसा काम भी आपको खुश कर सकता है, उस काम को आप अकम्प्लिश करोगे किसी काम को, ठीक है। कुछ ऐसी है मुझे मैसेज मिला यहाँ पर। यहाँ पर देखिए 9 ऑफ 10 ऑफ वेटिंग है, बहुत सारा काम, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हैवी और मेंटली इमोशनली हैवीनेस लग रही है यहाँ पर, स्कैटर्ड लग रही है एनर्जी, समझ में नहीं आ रहा, हैवीनेस है यहाँ पर, और बहुत सारे काम हो सकते हैं, बहुत सारी बिजीनेस हो सकती है यहाँ पर आपको, वो मुझे लग रही है। एनर्जेटिकली भी आप अच्छा फील नहीं कर रहे हो, ये करंट आपकी एनर्जी हो सकती है या रीसेंट पास्ट की एनर्जी हो सकती है। और यहाँ पर आप अपने करियर पे फोकस कर रहे हो, अपनी पेंटिकल्स पे फोकस करने वाले हो यहाँ पर, ठीक है। उसके ऊपर मेहनत करने के लिए रेडी हो अब आप उससे निकलोगे, आप इस एनर्जी से, हैवी एनर्जी से, और आप कहीं ना कहीं अपने आप को रेडी करोगे, मोटिवेट करोगे यहाँ पर कहीं ना कहीं अपने पेंटिकल्स के लिए, अपने करियर पाथ के लिए, अपने आगे बढ़ने के लिए, अगेन हेल्थ के लिए भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपको मोटिवेशन, इंस्पायर होने वाले हो आप कि किस तरह से उस हैवी एनर्जी को मैं अपना फोकस जो है पेंटिकल्स के ऊपर ले जाऊँ, जो अपनी अबंडेंस है उसके ऊपर ले जाऊँ। चाहे वो अबंडेंस आपको थोड़ी सी नैप लेने से मिल जाती है, मतलब सेटिस्फेक्शन मिल जाती है, या नेचर में जाने से मिल जाती है, या अपना मैनिफेस्टेशन के लिए कई लोग यहाँ पे मैनिफेस्ट भी कुछ ना कुछ करने वाले हैं, क्योंकि मैनिफेस्टेशन आपको उस 9 ऑफ वांड्स और 10 ऑफ वांड्स की एनर्जी से बाहर निकालेगी। कुछ ना कुछ आप कर रहे हो स्पिरिचुअली जो उस एनर्जी से आप बाहर निकल रहे हो, ताकि आप इस एनर्जी में आ सके जहाँ पर आप पेंटिकल्स पे फोकस कर सके, अपनी हेल्थ के ऊपर, मेंटल इमोशनल हेल्थ के ऊपर, फिजिकल हेल्थ के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर तो डेफिनेटली जीत है, किसी की विक्ट्री है यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड वे में जो आ रही है, बहुत ही शायद किसी तरह का ब्रेक थ्रू भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, पर यहाँ पर डेफिनेटली है ये एनर्जी 6 ऑफ वांड्स की। तो करियर में हो सकता है या आपको कहीं ना कहीं रिकग्निशन मिल रही है, विक्ट्री हो रही है, आपकी ग्रोथ है यहाँ पर डेफिनेटली। किसी तरह की जो भी पास्ट की एनर्जी या प्रेजेंट की एनर्जी में हो, आप उससे बाहर निकल के कुछ अमेजिंग हो जाना, या आपने कुछ अमेजिंग अकम्प्लिश करने वाले हो, आप आगे बढ़ने वाले हो डेफिनेटली। कोई प्रोजेक्ट हो सकता है जो जिसको आप अकम्प्लिश कर रहे हो यहाँ पर डेफिनेटली विजय, विक्ट्री यहाँ पर किसी को, ग्रोथ, प्रोग्रेस। यहाँ पर मुझे एक और कार्ड निकालने के लिए बताया गया है, टावर, 6 ऑफ वांड्स को एक और कार्ड के साथ क्लैरिफाई करते हैं हम लोग। स्पिरिचुअलिटी भी में भी है किसी की यहाँ पर, ठीक है ना। स्पिरिचुअली आप जो एनर्जी आपकी बिखरी हुई मुझे यहाँ पे लग रही है उसको आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में यहाँ पे लगा पाओगे। तो वांड्स को हम लोग ना ही तो सिर्फ करियर की एनर्जी में देखते हैं, पैशन की एनर्जी में देखते हैं, स्पिरिचुअल एनर्जी भी वांड से आती है। तो यहाँ पर आपका अपने आप को स्पिरिचुअली मूव ऑन करना, स्पिरिचुअली अपने आप को आगे बढ़ाना, तो अगर आपका स्पिरिचुअली भी आप फोकस नहीं कर पा रहे थे तो यहाँ पे आप वो कर पाओगे। और अगर किसी तरह की लोगों की एनर्जी आपको बॉदर कर रही थी तो उससे आप अपने ऊपर फोकस कर पाओगे। पीस को क्रिएट करना, ग्रोथ पे ध्यान देना, अपनी अबंडेंस पे वो। <laughs> तो यहाँ पर पेज ऑफ कप्स है, 2 ऑफ कप्स है यहाँ पर, ठीक है। काफ़ी सारे कार्ड गिर रहे थे। एक और कार्ड है जो नीचे गिर गया है। डेफिनेटली कुछ कुछ कहीं किसी जगह से आप निकल रहे हो यहाँ पर। तो ये टावर मूवमेंट डेफिनेटली किसी स्टक एनर्जी से आपको किसी तरह की अनहैप्पीनेस की जगह से, या जहाँ पर ग्रोथ नहीं देख पा रहे थे वहाँ से आपको निकाल रहा है। ये किसी तरह की यहाँ पे कप्स की एनर्जी भी, इमोशनली कंटेंट भी होना, किसी तरह की जीत जहाँ पे इमोशनली अच्छा फील कर रहे हो। ये किसी पर्सन की तरफ से भी आपको किसी तरह की प्रपोजल आ सकती है, ठीक है। तो यहाँ वाली एनर्जी से आप डेफिनेटली निकल रहे हो 5 ऑफ पेंटिकल्स की।
किसी तरह की यहाँ पर आप करियर को लेकर चूज़ कर सकते हो कुछ, ठीक है। अगर किसी तरह की ऑप्शंस में आप फंसे हुए थे यहाँ पर, तो उसमें भी आप आगे बढ़ने वाले हो। ये आपका करियर कुछ ऑनलाइन से रिलेटेड हो सकता है, कुछ ऑनलाइन आप करना चाह रहे थे तो वहाँ से रिलेटेड हो सकता है। बट ये डेफिनेटली यहाँ पर आप डिसीज़न ले रहे हो किसी न किसी एक काम को चूज़ करके, कुछ चाहे वो नया है या राइट now उसको कैसे आगे बढ़ाना है, कैसे तरक्की करनी है, या उससे रिलेटेड कुछ अपग्रेड कैसे करना है, अपने काम से रिलेटेड हो सकता है, ठीक है, अपने वर्क से रिलेटेड कुछ ऐसा करना जो यहाँ पर आप कर पाओगे, डिसीज़न ले पाओगे और उसके लिए एक्शन भी यहाँ पर ले पाओगे, ठीक है। तो ये 5 गुड न्यूज़ जो आपको मेंटली, इमोशनली किसी भी स्टकनेस से बाहर भी निकल रही है, बहुत सारी क्लैरिटी, विजय आपको मिल रही है यहाँ पर, आप ज़्यादा फोकस करने वाले हो और इमोशनली भी आपको बहुत अच्छा फील होने वाला है। अब देख लेते हैं Sand Reading से। तो देख लेते हैं आप Sand Reading से कि क्या मैसेजेस हैं नेक्स्ट 5 डेज़ में, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है। तो मैसेजेस को रिसीव करेंगे यहाँ पर। आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा विविड ड्रीम्स को देख सकते हो, ठीक है ना। काफ़ी सारे ड्रीम्स आपको आ सकते हैं, काफ़ी सारे मैसेजेस और काफ़ी सारी क्लैरिटी जो है ना आपको ड्रीम्स में मिल रही है यहाँ पर। तो ड्रीम्स की तरफ आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। आप आर्कएंजल माइकल के साथ कनेक्शन फील करोगे यहाँ पर, ठीक है ना। और हो सकता है कि आर्कएंजल माइकल आपको इंस्पायर भी करें ये जो वर्कशॉप मैं लेके आ रही हूँ इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। डेफिनेटली आर्कएंजल माइकल कनेक्ट होना चाहते हैं। यहाँ पर आर्कएंजल माइकल का आप लोगों के लिए मैसेज ये है कि स्पेशली जिनको बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी अटैक करती है या बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, ठीक है, तो उनको खुद ही आर्कएंजल माइकल आपकी तरफ कहीं ना कहीं से आपको मैसेज भेजेंगे कि आपको अपने आप को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है या इस वर्कशॉप में इनरोल करने की ज़रूरत है। ये मैं नहीं बोल रही हूँ, देखिए मैसेज आ रहा है, ठीक है ना। तो आप कनेक्शन फील करोगे आर्कएंजल माइकल का यहाँ पर। हो सकता है कि बहुत सारी वीडियोस या मैसेजेस आपकी स्क्रीन पे आने शुरू हो जाएं और आपको मैसेजेस मिलने शुरू हो जाएं।
यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा रो रहा है इस समय में, शायद कुछ ऐसा हुआ है रिसेंटली, शायद किसी ने जॉब लूज़ की है, तो शायद ये मैसेज है कि जॉब लूज़ की है तो कोई पर्सन यहाँ पे काफ़ी रो रहा है। अगर आप नहीं भी रो रहे हो लेकिन आप सिर्फ आपको इस चीज़ का किसी के करियर से रिलेटेड अगर कुछ लॉस हुआ है तो उस वजह से अगर आप चिंतित हो तो यहाँ पर ये मैसेज है आपके लिए कि आपको कोई और जगह पर भेजना है, इसलिए आपको एक जगह से निकाला गया है या वहाँ पर आपको किसी तरह की सैड न्यूज़ या वो हुआ है, छूट गई है जॉब, ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको या तो आपको किसी और जगह पे भेजा जाएगा जो बेटर आपके लिए होगा, बेटर एनवायरनमेंट हो सकता है, बेटर एनर्जी हो सकती है वहाँ पर, बेटर जॉब हो सकती है, बेटर पे हो सकती है, इस वजह से तो ये छोड़ना ज़रूरी था ताकि आप वहाँ पे वो हो सकें। तो टाइम दीजिए अपने आप को और इस चीज़ पे विश्वास कीजिए। अगर ये मैसेज आपके साथ रेजोनेट करता है तो डेफिनेटली आपके ये जो है डिवाइन यहाँ पर काम कर रहे हैं आपके लिए, आपको किसी बेटर पोजीशन में डालने के लिए, बेटर जॉब के लिए। यहाँ पर आप आने वाले दिनों में बेटर हेल्थ के लिए बेटर फूड को चूज़ करोगे, ठीक है। यहाँ पर आप अपनी टेम्पटेशंस के ऊपर कंट्रोल करने वाले हो। अगर आपको टेम्पटेशंस होती हैं मीठा खाने की या फास्ट फूड खाने की, तो यहाँ पर कोई ना कोई उसके ऊपर विजय हासिल कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर वो चूज़ करेगा या करेगी कि हेल्दी खाना ज़रूरी है, तो हेल्दी फूड को, हेल्दी चॉइसेस आप बनाने वाले हो, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स या घर का बना हुआ हेल्दी फूड, ताज़ा भोजन, ठीक है। यहाँ पर किसी का दिल करेगा बहुत सारी किताबें पढ़ने को, ठीक है। और मुझे वो सन का कार्ड दिखाया जा रहा है कि कहीं कहीं ना कहीं आपको बुक्स से ये इन्फॉर्मेशन मिलेगी, किसी तरह की क्लैरिटी भी मिलेगी कि आप आगे कैसे बढ़ सकते हो। तो यहाँ पर डेफिनेटली बुक्स हो सकती हैं, अचानक से आपके सामने आए कोई बुक, आपका दिल करे कि अभी आपको उसको रीड करना है राइट अवे, ठीक है। कोई इन्फॉर्मेशन है जो बुक के थ्रू आप तक पहुंचने वाली है डेफिनेटली, और कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है शायद आप ढूंढ रहे थे।
नेचर की बहुत सारी ब्यूटीफुल पिक्चर्स जो हैं आपके सामने आ सकती हैं। आप चाहे कहीं पर भी किसी भी स्क्रीन के ऊपर आप वॉच कर रहे हो, सोशल मीडिया पर वीडियोस, रील्स, जहाँ मर्जी, तो कुछ ऐसी आपकी पिक्चर्स बहुत ब्यूटीफुल नेचर की, ओशंस की या फिर हिल्स की, पहाड़ों की, नदियों की, झरनों की <laughs> कुछ इस तरह की बहुत ब्यूटीफुल पिक्चर्स आपके सामने आएंगी और आपका दिल को मोह लेंगी। यहाँ पर किसी के लिए यहाँ पर अगले 5 डेज में बिग ट्रांसफॉर्मेशन वेट कर रही है, ठीक है ना। मूवमेंट है यहाँ पे, ट्रैवलिंग लग रही है मुझे। ये ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी रूप में है, आपकी हेल्थ को से रिलेटेड हो सकती है, किसी की यहाँ पर ट्रैवलिंग से रिलेटेड हो सकती है, किसी की यहाँ पर स्कैटर्ड एनर्जी से कोई फोकस कर पा रहा है। तो काफ़ी तरह की ये आप डिसाइड करोगे कि राइट now आप कौन सी चीज़ को इम्प्रूव करना चाहते हो अपनी लाइफ में। राइट now आप किसको प्रायोरिटाइज़ कर रहे हो, आप क्या चाहते हो कि इस फील्ड में आपको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, अपने लाइफ के इस हिस्से में आपको इम्प्रूव ज़रूरत है, तो वहीं पे आप ट्रांसफॉर्मेशन ये अवेलेबल है आपके लिए, अगर आप कोशिश करोगे, अगर आप एक्शन लोगे। किसी का यहाँ पर पेंटिकल्स को लेकर इंतज़ार ख़त्म हो रहा है, अबंडेंस को लेकर, ठीक है। तो अगर किसी ने आपकी अबंडेंस को रोका आप तक पहुँचने के लिए, कुछ भी ऐसे ही किया, तो वो उसमें से निकल रहे हो आप, उस ब्लॉकेजेस में से, उस एनर्जीज में से आप निकल रहे हो। तो फाइनली अपनी पेंटिकल्स आपको नज़र आने शुरू होंगे। फाइनली आप अपनी अबंडेंस के साथ कनेक्ट कर रहे हो, फाइनेंसेस आपके इंप्रूव होने आपको नज़र आएंगे। जो नाइट ऑफ पेंटिकल और जो सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है कि फाइनली आप कनेक्ट हो पा रहे हो। बाकी आपको मेहनत करने का, यानी कि आप अपॉर्चुनिटीज़ को देख पा रहे हो कि डेफिनेटली यहाँ पे इम्प्रूव हो रहा है, उसकी शुरुआत आप देख पाओगे। आपको यहाँ पे बहुत सारे हिस्सों में सक्सेस मिल सकती है देखने को आने वाले 5 दिनों में। मुझे फिर से वर्ड सुन रहे हैं बिग बिग ट्रांसफॉर्मेशन, तो I don't know, इसलिए मुझे ये टॉपिक भी मिला है कि आपकी काया पलट होने वाली है यहाँ पर। तो सन की एनर्जी आपको बहुत इफेक्ट करने वाली है, यानी कि हैप्पीनेस, क्लैरिटी, बहुत सारी सन की एनर्जी और सिक्स ऑफ वॉन्ड की एनर्जी भी थी, तो कुछ है यहाँ पर ऐसा जो कहीं ना कहीं बहुत सारे हिस्सों में आपके इम्प्रूवमेंट लेके आ रहा है, बहुत सारी स्टकनेस में से आपको बाहर निकाल रहा है। बहुत सारे आपको आइडियाज़, मैसेजेस, अफर्मेशन, मैनिफेस्टेशन, इनके ऊपर भी आपका दिल करेगा कि आप एनर्जी को लगाएं, अपना टाइम इन्वेस्ट करें, क्योंकि ये चीज़ें इसलिए आपके माइंड में भेजी जा रही हैं कि मैनिफेस्ट कीजिए, अफर्मेशन लिखिए, कुछ कीजिए <laughs> ठीक है। आपके सामने भी मैसेजेस आ सकते हैं स्क्रीन पे, इसलिए क्योंकि ये समय है, ये समय है, इसको यूटिलाइज़ कीजिए। जो भी आपको सही लगता है, ग्रैटिट्यूड से आप वो करना चाहते हो मैनिफेस्ट, या अफर्मेशन लिखकर, या और भी जो भी टेक्निक्स यूज़ करके, वो इसलिए भेजी जा रही हैं क्योंकि ये एनर्जी आपके लिए अवेलेबल है। राइट now की एनर्जी को यूटिलाइज़ करने के लिए बोला जा रहा है ताकि आप अपनी सक्सेस को या अपनी विश को मैनिफेस्ट कर सको, फुलफिल कर सको। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या मैसेजेस हैं आप लोगों के लिए। कोई किसी बात का आपको थोड़ा सा डर जैसा फीलिंग आ रही है मेरे को कि आपको कोई डर सता सकता है कि ये कैसे होगा, ठीक है, कैसे कर पाओगे आप। कोई काम है, कोई डिसीज़न है, कोई इन्वेस्टमेंट है, कोई न्यू बिगनिंग है, कुछ ऐसा है यहाँ पर, लेकिन आप निकल आओगे इस एनर्जी में से, आप निकल आओगे। सो don't worry, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा उसके ऊपर फोकस नहीं करना, उस डर के ऊपर फोकस नहीं करना, ठीक है, आप निकल जाओगे आराम से। यहाँ पर कोई पर्सन के बारे में भी आपको पता लग सकता है कि कोई पर्सन बहुत जेलस कर रहा है आपसे, ठीक है ना। ये कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा यहाँ पर एनर्जी है, तो डेफिनेटली आपको थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है। आप कुछ ना कुछ ईविल आई प्रोटेक्टर डाल सकते हो, ब्रेसलेट, नेकलेस, कुछ भी ऐसा जो ब्लैक क्रिस्टल्स होते हैं, obsidian, tourmaline, right, smoky quartz, ये कुछ क्रिस्टल्स आप यूज़ भी कर सकते हो, अपनी पॉकेट में रख सकते हो, अपने साथ कैरी कर सकते हो। आर्कएंजल माइकल की तो प्रोटेक्शन है ही है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको, ठीक है। तो ये तो आपको करना ही है। <laughs> जिनको भी पता लगता है कुछ ऐसी एनर्जीज़ या कुछ ऐसे लोग आपके आसपास हैं, तो उनको ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करना, ताकि आपकी एनर्जी जो है प्रोटेक्टेड रहे और आप अपने कामों में ध्यान दे सकें।
आपको बहुत सारी बातें यहाँ पे याद आ सकती हैं पास्ट की, और आप किसी को बता भी रहे हो ये, ठीक है, किसी के साथ डिस्कस कर रहे हो शायद। यहाँ पे किसी का कोई ब्रेक थ्रू है जिसका इंतज़ार आपको काफ़ी देर से था, तो डेफिनेटली यहाँ पर कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं जो काफ़ी देर से इस एनर्जी का इंतज़ार कर रहे थे कि कब उनका ब्रेक थ्रू आएगा, कुछ रिलीज़ कर पाएंगे, छूट पाएंगे किसी एक बंधन से या किसी एक ब्लॉकेजेस से, चाहे ये मेंटली हो या किसी रिश्ते की किसी पर्सन से हो, चाहे आपकी मेंटली किसी तरह की स्टकनेस है कि वो कब छूट पाएंगे, उससे कब निकल पाएंगे, कब फ्री हो पाएंगे, फ्रीडम मिलेगी, तो डेफिनेटली ये पॉसिबल हो पाएगा। Oh my God, यहाँ पे अगले 5 दिनों में कुछ ऐसा ऐसा होगा कि आपको इतना बिलीव हो जाएगा ना कि कर्मा पे, ठीक है, कर्मा पे कि किस तरह से ईश्वर जो है कर्मों का हिसाब करते हैं, वो आपको देखने को मिलेगा। ये खुद के जीवन के लिए भी हो सकता है, आपके आसपास लोगों से रिलेटेड हो सकता है, या फिर किसी अपनी फ्रेंड से, किसी रिलेटिव्स के, किसी से आपको सुनने को मिल सकता है। लेकिन डेफिनेटली किसी की स्टोरी आपको सुनने को मिल सकती है, ये ऑनलाइन सुनने को मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर ये डेफिनेटली है ये एनर्जी, ठीक है, कहीं ना कहीं से या आपकी खुद की लाइफ से या कहीं ना कहीं से डेफिनेटली ये हो पाएगा, आपको सुनने को मिलेगी ये। वाह, यहाँ पर कोई बहुत सारे टॉर्चर से गुजरा है, ठीक है ना, किसी की बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटिक रही है लाइफ, वो देख पाएगा अपने सामने कि किस तरह से जिन लोगों ने ये ट्रॉमा दिया है उसको, कि किस तरह से उनसे कर्मों का हिसाब लिया जा रहा है। तो कुछ ऐसा है यहाँ पर, I don't know. इस समय में आपको ज़्यादा खुश नहीं होना है, ठीक है। डेफिनेटली वो लोग अच्छे लोग नहीं हैं जिन्होंने दुख दिया है आपको, आपका फ़ायदा उठाया है डेफिनेटली, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ब्लेसिंग देनी है उनको, उनकी हालत पर हंसना नहीं है, ईगो में नहीं आना यहाँ पर कि उनके साथ ये अच्छा हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर गाइडेंस है ये आपके लिए कि जो हो रहा है आपको भी पता है किस लिए हो रहा है, बट लेकिन आप कुछ ऐसे कर्मा मत क्रिएट कीजिए क्योंकि आप ऑलरेडी डेप्ट जो है कर्मा का दे चुके हो, अब फ्री हो चुके हो, अपने कर्मों के हिसाब-किताब से फ्री हो रहे हो या बहुत ही बहुत ही करीब हो। आपको पता लगेगा कि कोई इतने ज़्यादा आपके लिए नेगेटिव बातें कर रहा है, गॉसिप कर रहा है, ब्लेम कर रहा है, जिस वजह से आपको शायद पैनिक अटैक आते रहे, जिस वजह से पास्ट में शायद आपकी हेल्थ इश्यूज आते रहे, आपके कहीं ना कहीं जैसे पीठ में दर्द हो रहना, ठीक है, पीठ के मिडल में दर्द रहना, ठीक है। तो ये हार्ट चक्रा के बैक वाला चक्रा होता है, बिल्कुल एग्जैक्टली पीठ के बीच में सेंटर में हार्ट चक्रा, जो हार्ट चक्रा के बिल्कुल बैक साइड होती है वो चक्रा, ठीक है। तो जब हम लोगों को लोग बैक स्टेपिंग करते हैं, डिसीव करते हैं, स्पेशली रिलेशनशिप में ट्रस्ट इश्यूज़ को लेकर, या आपको किसी न किसी तरह से बहुत बड़े धोखे देते हैं, आपके ट्रस्ट को तोड़ते हैं, आपको किसी भी तरह से दर्द पहुंचाते हैं, वो आपके करीबी वाले जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, बहुत करीब वाले, जिनके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इन्वेस्ट किया होता है, बहुत ज़्यादा उनकी प्यार, उनको लव, केयर, नर्चरिंग दी होती है, जब वो ये काम करते हैं तो वो जो चक्रा है ना वो बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस होता है। और कहीं ना कहीं ये किसी के लिए हो सकता है, यहाँ पर ये मैसेज हो सकता है कि किसी की पीठ में अगर मिडल में दर्द रहा है बहुत ज़्यादा, वो इसी वजह से रहा है, या किसी भी तरह के पैनिक अटैक्स आए हैं आपको, वो इस वजह से आए हैं। यहाँ पर सन की एनर्जी से जो सन का कार्ड भी निकला था, आपको काफ़ी सारे सोल्यूशन मिलने वाले हैं, ठीक है ना। आप, मुझे लगता है कि किसी जो भी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, ये आपके खुद के लिए भी हो सकती है, आपकी किसी फैमिली मेम्बर से रिलेटेड हो सकती है, रिलेटिव, फ्रेंड्स, किसी के बारे में आप सोच रहे हो, ठीक है, उससे रिलेटेड आपको काफ़ी सारी क्लैरिटी, सोल्यूशंस मिल सकते हैं यहाँ पर, तो जिसके लिए आपको एक्शन लेने की ज़रूरत है, ठीक है। आप किसी हीलर के साथ, किसी भी पर्सन के साथ, ऐसे स्पिरिचुअल पर्सन के साथ कनेक्ट हो पाओगे जो आपको कहीं ना कहीं हेल्प प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। ये हीलर हो सकता है, ये टीचर हो सकते हैं, गुरु हो सकते हैं, कुछ भी ऐसा, ठीक है। तो वो भी सन की एनर्जी कहीं ना कहीं आपको डेस्टिनी की तरफ भेजना, आपको डेस्टिनी से कनेक्ट करने के लिए, इस सफ़र पे आगे बढ़ाने के लिए आपको हेल्प करना।
आपको इस तरह के रेमेडीज़ मिलना, इस तरह के सॉल्यूशंस मिलना जो आपकी स्टकनेस से आपको बाहर निकाल सकें, या आपका माइंड किसी के बारे में सोच के स्टक हुआ हुआ है, अरे मुझे किसी की हेल्प करनी है, चाहे वो आपका बहुत करीबी है, आपका फैमिली मेम्बर है, मुझे इसकी हेल्प करनी है, आपके बच्चे हो सकते, कोई भी यहाँ पर, ठीक है। तो आपका माइंड बार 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 उसके बारे में सोचता है और आप अपने काम पर फोकस नहीं कर पाते हो। तो यहाँ पर आपको उसका सोल्यूशन दिया जाएगा ताकि आपको किसी भी बात के लिए आप स्टक ना रहो, जिसकी भी आप हेल्प करना चाहते हो वो आप कर सको। तो कुछ ऐसा मैसेज है यहाँ पर। यहाँ पर आप मनी की रिसीविंग वाले एनर्जी में जा रहे हो यहाँ पर, ठीक है। काफ़ी कुछ क्लियर हुआ है आपकी लाइफ में, हो रहा है, उस वजह से देखोगे कि धीरे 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 जो मनी है, जो फाइनेंसेस हैं, बेटर हो रहे हैं आपकी लाइफ में आ रहे हैं, कनेक्ट कर पा रहे हो मनी एनर्जी के साथ, कहीं ना कहीं आप अलाइनमेंट में आ रहे हो, ठीक है। तो आपके काम रुके हुए थे वो चलते हुए आपको लगेंगे कि हाँ चल पड़े हैं। अपॉर्चुनिटीज़ रुकी हुई थी वो आपको कनेक्ट कर पाओगे। कुछ नई जॉब्स, नए बिजनेस आइडिया, ये सब भी आपको आएगा, आपको मिलेंगे, ये मैसेजेस मिलेंगे, या कहीं ना कहीं से इंस्पायर फील करोगे, आप इंस्पायर हो जाओगे, तो वो आप देख पाओगे यहाँ पर। आप बहुत सारे डिवाइन लव को भी, टू ऑफ कप की एनर्जी भी आई थी, तो यहाँ पर आप डिवाइन लव भी बहुत ज़्यादा महसूस करोगे, आप बात कर पा रहे हो, चाहे काली माँ है, चाहे कृष्णा है, भोले बाबा हैं, यहाँ पर आप कहीं ना कहीं उनको देख पा रहे हो या कनेक्ट कर पा रहे हो उनके साथ, कहीं ना कहीं अलाइनमेंट में आ रहे हो, और वही आपको बहुत सारे मैसेजेस भेज रहे हैं। तो टू ऑफ कप के साथ पेज ऑफ कप था। जब भी हम लोग अलाइनमेंट में आते हैं ईश्वर के साथ, तो ईश्वर डेफिनेटली हम लोगों को किसी न किसी तरह के मैसेजेस, सोल्यूशन के साथ हम लोगों को हेल्प करते हैं। इसलिए मेडिटेशन करने के लिए, शांत रहने के लिए, पीस से जुड़ने के लिए, अपनी इंट्यूशन से कनेक्ट करने के लिए बोला जाता है। उस समय ईश्वर हम लोगों को बहुत सारी हेल्प भेजते हैं। तो अलाइनमेंट में आना, हाई वाइब्रेशन में रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
आपको ब्लू कलर बहुत ज़्यादा अराउंड नज़र आ सकता है, लाइट ब्लू से लेके जो यहाँ पर भी है डार्क ब्लू, ठीक है, वो आपको काफ़ी नज़र आ सकता है यहाँ पर। आपके हार्ट चक्रा से भी रिलेटेड कुछ यहाँ पे हो रहा है, हार्ट चक्रा हील हो रहा है और वो ट्रॉमा, किसी भी तरह का ट्रॉमा, किसी भी तरह की पेन, उसका हील होने का समय आ गया है। और इस वजह से आप लाइट भी फील करोगे अपने हार्ट चक्रा में, और हार्ट चक्रा जो हील हो रहा है और ज़्यादा हील होने की वजह से अलाइनमेंट में आ रहा है। जो भारीपन कैरी किया हुआ था ना हार्ट ने, वो कहीं ना कहीं रिलीज़ हो रहा है। तो कहीं ना कहीं आप रिलीज़ कर रहे हो, खाली हो रहा है हार्ट चक्रा, हील हो रहा है, और इस वजह से आप डिवाइन कनेक्शन में, रिसीविंग वाले उसमें जा रहे हो, ठीक है, अबंडेंस की एनर्जी में जा रहे हो, अबंडेंस के साथ अलाइनमेंट में आ रहे हो। आपको गुड न्यूज़ भी मिलेंगी आने वाले दिनों में, और काफ़ी कुछ आपको एक अच्छा फील होगा, एक ब्लिस वाली एनर्जी फील होगी आपको। आप हंस रहे हो, गा रहे हो, मस्त अपना काम कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो हर एक चीज़ को, और हाई वाइब्रेशन में हो। बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं ले रहे, कोई क्या सोच रहा है आपके बारे में, कोई देख रहा है आपको, आप डांस कर रहे हो, ये सब चीज़ों का आपका आप डिस्कनेक्ट कर चुके हो। कोई क्या सोचेगा, कोई आपके लिए वेट कर रहा है, कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर रहा है कि आप उसका ये भी काम कर दो, आप उसको ये भी कर दो। आप अपनी धुन में लगे हुए हैं। <laughs> आपको अपने आप को प्रायोरिटाइज़ कर रहे हो आप। मैंने खाया पिया अच्छे से कि नहीं, मेरे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मैंने पूरी की है नहीं, मेरे जो मेरा काम है, मेरा करियर है, स्पिरिचुअलिटी है, उसको इनफ टाइम दिया या नहीं दिया। तो ये सब चीज़ें ज़्यादा आप उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर पाओगे और लोगों के बारे में कम सोचना, उनको कम प्रायोरिटी देना, कम उनको अपनी बाउंड्रीज़ को क्रॉस ना करने देना, ठीक है, उनको वेट करवाना अब, <laughs> ठीक है, अटेंशन नहीं देनी उनको, खुद को अटेंशन देनी सबसे ज़्यादा, खुद का सेल्फ लव, सेल्फ केयर। तो यहाँ पर वो हाईलाइटेड रहेगा आने वाले दिनों में। कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ेगा आपका, बात करने का कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ रहा है, कम्युनिकेट करने का, क्लियरली कम्युनिकेट करने का, ट्रुथ बताने का, सच बताने का, जो जो बोलना है वो सच सच बोलना है, ठीक है, छुपाना नहीं है कुछ भी। और ये एनर्जी में आप आ रहे हो, बहुत ज़्यादा ताकत, कहीं से भी एक देखोगे हैरान हो जाओगे, ये कॉन्फिडेंस इतना कैसे आ गया। लोग भी इस वजह से आपसे खुल के बात कर रहे हैं। आप अपने आप को रोक के नहीं रख रहे हो, बातों को छुपा के नहीं रख रहे हो, हिचकिचा नहीं रहे हो, कैसे बताऊँ, ये बुरा ना मान जाए, या ये पता नहीं क्या समझे, ठीक है, तो गले में अटक नहीं रही है आपके। तो यहाँ पर थ्रोट चक्रा भी आपका हील हो रहा है, इस वजह से मैंने ब्लू कलर की भी बात की है यहाँ पर, और आर्केंजल माइकल का भी कलर ब्लू होता है, इस वजह से भी। तो आपका थ्रोट चक्रा जो लोग नहीं चाह रहे थे कि आप थ्रोट चक्रा का इस्तेमाल करके एक्सप्रेस कर पाओ, उनको रिवील कर पाओ, उनके मास्क को उतार पाओ, तो होना तो वही है ना जो खुदा को मंजूर है, ठीक है ना, तो वही हो रहा है यहाँ पर। तो फाइनली आपका कईयों का थ्रोट चक्रा ओपन हो रहा है, आप बहुत सारी बातें कर पाओगे, बहुत अच्छे से एक्सप्रेस कर पाओगे, कॉन्फिडेंस आपका आ रहा है, सेल्फ एक्सप्रेशन बढ़ रहा है आपका, और उसको बहुत अच्छे से आप ट्रुथ बोलने में, और जो काम आपने रोके हुए थे ना गले की वजह से, अपने थ्रोट की वजह से, कि मुझे किसी को गाइड करना है या अपना चैनल स्टार्ट करना है और मोटिवेट करना, मोटिवेशनल स्पीकर बनना है, लाइफ कोच बनना है, इस तरह की चीज़ें जो आपने रोक रखी थी अपने आप को, कहीं ना कहीं अब वो आपको आप इंस्पायर फील करोगे, ठीक है। अगेन ये जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, हो सकता है आपके साथ सारे मैसेजेस रेजोनेट करें या कुछ ही मैसेज रेजोनेट करें, पर डेफिनेटली यहाँ पर ये मैसेज है। आप ट्रैवलिंग कर सकते हो, ठीक है, ट्रैवलिंग किसी भी रीज़न से आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, अपने कामों को पूरा करने के लिए, शॉपिंग के लिए, बहुत दिल करेगा आपका घर को, अपनी सामान को अपग्रेड करने का, अपनी क्लोजेट को, अपने कपड़ों को, ठीक है। कुछ नए नए कलर्स जो आपने कभी शायद डाले नहीं हैं या आपने अराउंड नहीं देखे हैं मोस्टली कलर्स जो, वो आपका दिल करेगा खरीदने को कलर्स को। वो वाले चक्रास जो हैं आपके हाईलाइट हो रहे हैं, हील हो रहे हैं। तो कुछ अगर कलर्स आपने ज़िंदगी में नहीं डाले हैं या आप हिचके हो कि हाँ मुझे ऑरेंज बहुत ब्राइट कलर होता है, रेड या येलो, इस तरह के जो ग्रीन है, लाइट ग्रीन, बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर या नियॉन कलर्स होते हैं, मुझे ये नहीं डाले, मुझे अच्छे नहीं लगते, मतलब वो ब्राइट कलर्स वो क्या लगेंगे, या ये जो भी इस तरह की आपके अपने बारे में वो थी परसेप्शन थी, वो चेंज होगी, बोल्ड बन रहे हो आप। <laughs> तो बेसिकली आप बोल्ड बन रहे हो, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई यहाँ पर हेयर कलर कर सकता है किसी बोल्ड कलर का, पर्पल कलर का, रेड कलर का, ठीक है। इस तरह से आप हेयर कलर भी चेंज कर सकते हो अपना, या नया कोई कलर को अपना सकते हो यहाँ पर बोल्ड बनना। टैटू कराने का भी आपका दिल करेगा। मुझे बटरफ्लाई दिख रही है, शायद कोई सोच रहा है बहुत देर से कि उसको बटरफ्लाई वाला टैटू चाहिए। <laughs> तो डेफिनेटली यहाँ पर मैसेज है।
बहुत सारी चीज़ों को आप रिलीज़ करोगे, जैसे बहुत सारा पुराना सामान हो सकता है, डीक्लटरिंग कर रहे हो, उसको निकाल रहे हो, सफाइयाँ कर रहे हो, <laughs> क्लीनिंग कर रहे हो, और आपको लगेगा कि अरे ये नहीं मुझे चाहिए, और ये कपड़े ड्रेसेस भी मैंने बहुत देर से नहीं डाली हैं, इनको भी निकाल देते हैं, डोनेट कर देते हैं। तो काफ़ी आपका इस तरह का मन करेगा करने को। नयापन, नई एनर्जी को welcome करना, और जो पुराना है उसको डीक्लटर करना, उसको छांट देना, उसको हल्का कर लेना अपने आप को। इस समय में आपको बर्ड्स को फीड करना बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। बर्ड्स को फीड करना, एंसेस्टर्स को एंसेस्टर तक भी पहुंचता है वो, तो डेफिनेटली बर्ड्स को फीड कीजिए। पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करनी, ताकि वो और ज़्यादा आपके इस प्रोसेस को, ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसेस को, आपकी प्रोग्रेस को इन्हांस करे, ठीक है, और ज़्यादा बढ़ा दे तेज़ी से, <laughs> ठीक है, और आप पीछे मुड़ के ना देखें। तो कहीं ना कहीं इस तरह की एनर्जी है यहाँ पर। गाइडेंस देख लेते हैं अब, गाइडेंस क्या है आप लोगों के लिए। इस समय आपका पूरी तरह से पवित्र ऊर्जा में रहना, पूरे अच्छे विचारों के बारे, अच्छे विचार लेके आना, क्योंकि वो मैनिफेस्ट भी हो रहे हैं और आपके लिए भी ज़रूरी हैं अदरवाइज़, ताकि आप ब्लेसिंग्स के साथ जुड़े रहें, एक पॉजिटिविटी, एक स्माइल, एक कॉन्फिडेंस रहे आपके साथ राइट now और हमेशा के लिए रहे, राइट। तो अच्छा सोचना खुद के लिए भी और दूसरों के लिए भी, ठीक है ना। होना वो है जो ईश्वर चाहते हैं, लेकिन हम लोगों ने सिर्फ पॉजिटिव थॉट्स के ऊपर ध्यान देना है इस समय में। और देख लेते हैं गाइडेंस क्या है। बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं लेना कामों का, ठीक है, कि ये भी काम करने हैं, ये भी काम करने हैं, ताकि आप इंट्यूटिवली अलाइन में रहें, ठीक है। ईश्वर जो भी आपको संदेश भेज रहे हैं, कहीं से भी भेज रहे हैं, उसको आप सुन सकें। तो आपको अगर बहुत सारे कामों और रिस्पॉन्सिबिलिटी में बिजी रहेंगे, एक तो आप अपने आप को थका लेंगे, आप अपनी अबंडेंस को और ब्लेसिंग्स को एंजॉय नहीं कर पाएंगे, ठीक है, उसके लिए टाइम नहीं निकाल पाएंगे, ग्रेटिट्यूड पे नहीं कर पाएंगे। तो ईश्वर यहाँ पर यही चाहते हैं कि जो भी अबंडेंस और ब्लेसिंग्स मैं भेज रहा हूँ, अबंडेंस जो आपके पास ऑलरेडी है और जो आ रही है, उन सबको इंजॉय करो, उसके लिए ग्रेटिट्यूड पे करो, क्योंकि ये फाइनली कई लोगों को बहुत देर बाद देखने को मिलेगी। फाइनली वो, मैंने जैसे बोला, ब्रेक थ्रू से गुजर रहे हैं, फाइनली वो बहुत सारी ब्लॉकेजेस को, बहुत सारे एरियाज़ को क्लियर कर पा रहे हैं, कर्मा के डेप्थ क्लियर हो रहे हैं, ब्लॉकेजेस, ब्लैक मैजिक, नेगेटिविटी, किसी तरह की भी बहुत सारी ये यहाँ पर क्लीनिंग चल रही है। फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं।
यहाँ पे मुझे गाना चैनल हो रहा है, कुछ ना कहो कुछ भी ना कहो। तो ये गाना जो है ना, एक तो ये बताता है कि कुछ ना बोलो, तो उस वजह से आप वो ध्यान से सुन पाएँ जो मैसेजेस आप चैनल कर पा रहे हो। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो आपकी तरफ आ रही है, चाहे आपके बच्चे कुछ बात करते हुए उनकी बातों को ध्यान से सुनो, उनकी बातों में कोई मैसेज हो सकता है आपके लिए, ठीक है। कोई नेबर आपके पास खड़ा होकर कोई बात कर रहा है, उसमें कोई मैसेज छुपा हो सकता है आपके लिए। तो कहीं से भी ये मैसेज आप तक पहुंच रहे हैं, किसी भी तरह से पहुंच रहे हैं। और एक और मैसेज यहाँ पर है कि यहाँ पर इस समय में कुछ लास्ट कोशिश की जाएगी नेगेटिव लोगों की तरफ से या नेगेटिविटी की तरफ से कि आपको खींचा जाए वापस से, आपको लो वाइब्रेशन में लाया जाए, आपको ग्रो करने से रोका जाए। तो इसको आप बड़ी स्ट्रेंथ के साथ तभी झेल सकते हो अगर आप क्वाइट हो, तभी आप समझ भी सकते हो कि क्या हो रहा है, सराउंडिंग में क्या चल रहा है, आपके लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आप समझदारी से तभी एक्ट कर सकते हो और अपने आप को किसी भी तरह के डिस्प्यूट से, किसी भी तरह की नेगेटिविटी से, ड्रामा से अपने आप को अलग कर सकते हो, कट कर सकते हो, ताकि जब आप चुप रहे <laughs> ठीक है ना, चुप रह के तो बंदा वैसे ही एक्ट कर सकता है जैसे हम लोग सोचें, यानी कि बोलने या एक्ट करने से पहले प्लान कर लेना। अगर हम लोग सीधा ही कुछ हो रहा है और बिल्कुल भिड़ने के उसमें किसी के ड्रामा पे पार्टिसिपेट कर लिया, हम लोग फिर से लो वाइब्रेशन में आ जाएंगे। बिना सोचे समझे किसी को जवाब देने चले गए, आपने ऐसे क्यों बोला, आप कौन होते हैं ऐसे बोलने वाले, या जो भी है, जो भी हो रहा है, ठीक है। तो आप फिर से अपने आप को लो वाइब्रेशन, और यही सब चाहते हैं, यही नेगेटिविटी चाहती है कि आप <laughs> लो वाइब्रेशन में आ जाओ, और यही हम लोगों को नहीं करना है। जहाँ हो जितना हो सके चुप रहकर समझने की कोशिश करो कि क्या हो रहा है, ऑब्जर्व कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। समझना, विजडम आपको ये बताती है कि कहाँ पर कब बोलना है, कैसे बोलना है, रिस्पॉन्ड कैसे करना है। और फिर चाहे लोग 50 बार आपको खींचे, आप एक ही बात कहकर उनको चुप करवा सकते हो। वो विजडम वाली बात होगी जब आप बोलोगे और सबका मुंह बंद हो जाएगा, ठीक है। तो वो आपको विजडम से तभी करेक्ट करोगे जब आप सुन रहे हो, कुछ ना कहो <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे कुछ और वाइट डेक से और कुछ और मैसेजेस निकाल लेते हैं। कुछ मैसेजेस हम लोग, मुझे मैसेज मिला, इसमें से निकालेंगे कुछ एक्टिविटीज़, कुछ और एनर्जीज़ को। मोस्टली तो ये कंफर्मेशन ही होती है कि क्या होगा, ठीक है। तो मैं आपके सामने ही निकाल रही हूँ इसको, आपको पता लगेगा।
तो इतना बहुत है। देखो मैंने बुक्स की बात की थी आपको कि किसी का बुक्स पढ़ने को दिल करेगा, ये इंफॉर्मेशन मैसेजेस भी हो सकते हैं। बुक्स यानी कि इंफॉर्मेशन, मैसेजेस, सॉल्यूशंस, अलाइनमेंट, ये भी हम लोगों ने बात की कि आप अलाइनमेंट में रहोगे, ठीक है, डिवाइन के अलाइनमेंट में, ईश्वर के अलाइन के साथ अलाइनमेंट में। काउंट ब्लेसिंग्स, ग्रेटिट्यूड पे कीजिए जो भी ब्लेसिंग्स आ रही हैं आपकी तरफ, ठीक है। तो ये वही सारे मैसेजेस आपके सामने ही आ रहे हैं, आपके सामने ही निकाल रही हूँ मैं। सरप्राइज़ है, तो शायद मैंने सरप्राइज़ की भी किसी तरह की बात की है कि कुछ चीज़ें आपको सरप्राइज़ कर सकती हैं या कुछ मैसेजेस, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको सरप्राइज़ कर सकती हैं। टेक एक्शन, एक्शन लीजिए जहाँ पर भी एक्शन लेने की ज़रूरत है आपको। चक्रा क्लियरिंग, ये भी बात की हम लोगों ने कि आपका डिफरेंट कलर्स के साथ आप बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड फील करोगे, अट्रैक्टेड फील करोगे आप कि ये कलर्स मुझे डालने हैं, ये कलर्स बहुत अच्छे लग रहे हैं। <laughs> रिसर्च ढूंढ रहे हो, बुक्स में ढूंढ रहे हो, किसी तरह की कुछ रिसर्च कर रहे हो आप ऑनलाइन, मुझे लग रहा है कुछ ऑनलाइन ढूंढ रहे हो आप, कुछ शॉपिंग करना चाह। फाइनल रिलीज, ये देखिए मैंने आपको बोला कि ट्रॉमा या कुछ इस तरह का आप रिलीज़ करने के लिए रेडी हो। पर्पस के बारे में सोच रहे हो, ढूंढ रहे हो, कनेक्ट कर पाओगे, आपको पर्पस का पता लगेगा। राधे राधे, तो फेमिनाइन एनर्जी या राधे राधे आपको चैंटिंग करने की ज़रूरत है। अगर आप लव कनेक्शंस को मैनिफेस्ट करना चाहते हो तो राधे राधे की चैंटिंग कीजिए, ठीक है, आपको सोलमेट के साथ ही कनेक्ट करने में हेल्प करेगी एनर्जी। एंजल्स डेफिनेटली, क्योंकि यहाँ पे आर्केंजल माइकल का इसमें नहीं है, लेकिन आर्केंजल माइकल का मेरे वाइट कार्ड्स में ज़रूर कार्ड है, इसमें एंजल्स हैं, तो डेफिनेटली एंजल्स के कनेक्शन फील करोगे, एंजल्स से मैसेजेस को रिसीव करोगे। जैसे मैंने स्पेसिफिकली आर्केंजल माइकल का यहाँ बोला, be yourself, authentic self में हो, ये भी मैंने मैसेज दिया आपको कि आप बड़ा मस्त हो, अपने आप को प्रायोरिटाइज कर रहे हो, मेरे कौन से काम पड़े हैं, दूसरे आपको बोल रहे हैं ये काम कर दीजिए वो कर दीजिए, ठीक है, आप अपने आप को पहले उस प्रायोरिटी पे रख रहे हो। क्लीनिंग है यहाँ पर, ये भी हम लोगों ने बात की, आप क्लीनिंग कर रहे हो। सारे मैसेजेस, बिलीव इन योरसेल्फ, ठीक है, तो जो भी एक्शन लेना चाहते हो, ये भी मैंने बात की कि आपको डर लगेगा कि कैसे होगा ये काम, वाह देखो <laughs> मैं खुद ही सरप्राइज हूँ <laughs> जो मैसेजेस निकले हैं। तो यहाँ पर आपको विश्वास करने की ज़रूरत है कि आप कर पाओगे। थोड़ी देर के लिए आपको बोला ना मैंने कि डर सकते हो आप कि अरे ये कैसा। फ्लूट म्यूज़िक, किसी भी म्यूज़िक से जुड़ना या फ्लूट म्यूज़िक से जुड़ना आपके लिए बहुत ज़्यादा सूदिंग हो सकता है, कामिंग हो सकता है। अगर आप मेंटली इमोशनली ज़्यादा वर्कड आउट हो गए हो, बर्नड आउट हो गए हो, सोच रहे हो बहुत ज़्यादा। ट्विन फ्लेम एनर्जी है यहाँ पर। ट्विन फ्लेम के बारे में जान रहे हो, इन्फॉर्मेशन आ रही है, रिसर्च कर रहे हो, ये कुछ भी हो सकता है। ट्विन फ्लेम की एनर्जी है, यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हो या अलाइनमेंट में आ रहे हो, तो ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ये थी आप लोगों की कुछ और एनर्जीज निकाली हम लोगों ने। अब हम लोग वाइट कार्ड से देखेंगे। तो देख लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट 5 डेज के लिए क्या है एनर्जीज, क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या एनर्जीज हैं। तो काफ़ी मैसेजेस यहाँ पे अगेन रिपीट होते हैं। तो that's it. Don't worry, be happy, Krishna is with you. तो अगर डगमगाएं आप तो ये याद रखना कि कृष्णा आपके साथ है, डरना नहीं है, ठीक है। मुझे फिर वो ये मैसेज आ रहा है कि डरना नहीं है। किसी सिचुएशन में आप थोड़ा सा सोच सकते हो, फिर ये मैसेज आपको याद आना चाहिए। <laughs> Oh dear I love you. तो ये आपका ट्विन या कोई भी आपको बोल सकता है, ठीक है। अपने आप को बोलिए, <laughs> अपने आप को कहिए I love you. ओह, ये दो कार्ड्स हैं यहाँ पर। <laughs> तो यहाँ पर देखो फिर से चक्रा हीलिंग क्लियरिंग बात की हम लोगों ने। You are healing physically, mentally, emotion, spiritually, take rest. तो अगर आपका रेस्ट करने को दिल कर रहा है, अवॉइड मत कीजिए। अभी मैंने बोला कि अपने आप को गाइडेंस में कि ओवर बर्डनड नहीं करना है, चाहे आप ज़्यादा फिजिकली काम कर रहे हो, बहुत सारे घर के भी काम, करियर से रिलेटेड क्लीनिंग कर रहे हो, बहुत सारे वो, उसमें भी अपने आप को थकाना नहीं है आपको। बहुत ज़्यादा सोचना, बहुत ज़्यादा इमोशनली वो करना, उसमें भी आपको अपनी एनर्जी को ड्रेन नहीं करना। कोई यहाँ पर किसी को कह रहा है go see the doctor appointment, ठीक है। तो हो सकता है कि आप थोड़ा अच्छा फील नहीं कर रहे हो, या कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है कि बीमार है, आप उनको बोल रहे हो, ठीक है, तो सजेस्ट कर रहे हो। You are the biggest hero of the family. तो कुछ आप ऐसा काम कर सकते हो, ब्रेव, बोल्ड, <laughs> ठीक है। <laughs> तो आप हीरो बनने वाले हो अपनी फैमिली के।
Changes are coming super fast, तो चेंजेस आपकी तरफ बहुत ज़्यादा फास्ट आ रही हैं। एनर्जेटिक शिफ्ट मुझे लग रही है एक होती हुई। Listen to the person carefully, ठीक है। तो जिससे भी आप बात कर रहे हो उसकी बात को भी ध्यान से सुनो कि वो क्या कह रहा है। ये लीजिए, अपने परमात्मा पर विश्वास रखो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो आपको विश्वास करने की ज़रूरत है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। Sit with yourself, calm down, breathe deeply, walk in nature. जब आपको लगे कि आप टायर्ड फील कर रहे हो तो ब्रेक ले लीजिए, ठीक है। ये नहीं है कि नींद आ रही है या टायर्ड फील कर रहे हो उसके बावजूद काम में लगे हुए हैं, तो वो नहीं करना आपको, ठीक है। थोड़ा समय ब्रेक ले लीजिए। 5 मिनट की भी ब्रेक बहुत अच्छी होती है। 5 मिनट जाके नेचर में बैठ जाइए, बालकनी में बैठ जाइए, आप देखोगे कि 5 मिनट में ही आप इतना ज़्यादा रिलैक्स हो जाओगे। डीप ब्रीदिंग कीजिए, ठीक है, और आप बेटर फील करोगे और फिर से लग जाइए काम पे। पीपल are, wow, <laughs> मैंने आपको बताया ये, people are gossiping about you, don't worry, divine will take care of them. तो देख सकते हो आप, मैंने ये भी आपको मैसेज दिया कि आपको पता लगेगा कि नेगेटिव एनर्जी आपकी तरफ कहाँ से आ रही थी, कौन आपके लिए इतना जेलस है, कौन आपकी ग्रोथ को नहीं देख पा रहा है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचेगी। तो मुझे 2-3 कार्ड और लेने के लिए बोला गया है, तो वो निकाल लेते हैं। ये 100 से 100 से ज़्यादा है कार्ड, फिर भी बहुत सारे मैसेजेस की यहाँ पर बहुत सारे मैसेजेस की कंफर्मेशन हो जाती है जो भी Sand Reading में निकलते हैं। ये बहुत सारे हैं और कुछ मैसेजेस तो ऐसे हैं जो ऑरेंज में भी निकले हैं, सैंड में भी निकले हैं, ठीक है, और यहाँ पर भी निकले हैं। Oops. Get ready, money is coming. <laughs> Spiritual gifts are opening. बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी फील कर सकते हो इस समय, और इस वजह से भी आपको नींद आ रही है, ठीक है, रेस्ट करने को दिल कर रहा है, तो वो भी ये देखिए। तो यहाँ पे कृष्णा, यहाँ पर अलग से आपके परमात्मा, अपने परमात्मा पर विश्वास रखो। ये सारी चीज़ें कि कोई भी एक्शन ले रहे हो या कुछ भी कर रहे हो इस समय में, डरना नहीं है आपको, आप कर सकते हो। तू जहाँ जहाँ रहेगा मेरा साया साथ होगा, मेरा साया। Again books, information, clarity, sun की ऊर्जा, फिर बुक्स भी निकला ऑरेंज वाले उसमें कार्ड में, और यहाँ पर भी है अगेन।
तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.